नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं इंडियन कोस्ट गार्ड नाविक के Admit Card के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस प्रकार से आप इंडियन कोस्ट गार्ड नाविक का Admit Card Download करेंगे। तो ऐसे में आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आप जो है अपना Admit Card Download करेंगे। तो आपको बता दें, Admit Card Download करने के लिए आपको गूगल क्रोम या अन्य कोई ब्राउजर ओपन कर लेना है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, यहां पर सर्च करना है education India live dot com. आप क्या लिखेंगे गूगल में, तो आप गूगल में लिखेंगे education India live dot com और फिर सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक नया पेज आ जाएगा। यहां पर जो सबसे ऊपर वेबसाइट देखने को मिल रही है Education India, इस वेबसाइट को आपको यहां पर क्लिक करके ओपन कर लेना है। वेबसाइट को ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक नया पेज आएगा। यहां पर आपको थोड़ा सा नीचे की ओर आ जाना है। जैसे ही दोस्तों आप थोड़ा सा नीचे की ओर आएंगे तो यहां पर आप देख पाएंगे, यहां से डाउनलोड करें नाविक और यांत्रिक परीक्षा का Admit Card. यहां पर इस लिंक पर क्या करना है, आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो ये पोस्ट आपके सामने ओपन हो जाएगी। अब आपको थोड़ा सा नीचे की ओर आ जाना है। जैसे ही दोस्तों आप थोड़ा सा नीचे की ओर आएंगे तो आप यहां पर Indian Coast Guard Admit Card download link देख पाएंगे। इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। इस लिंक पर क्लिक करते ही दोस्तों इस प्रकार से साइन इन का एक पेज आपके सामने आएगा। अब आप अपनी ईमेल आईडी यहां पर डालेंगे और उसके बाद पासवर्ड, पासवर्ड जो आपने रजिस्ट्रेशन के वक्त डाले थे वो आप यहां डालेंगे और यहां पर जो इमेज में कैप्चा देखने को मिल रहा है उसे यहां पर एंटर करेंगे और फिर आप लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही दोस्तों आप लॉगिन करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपके सामने एक पेज आ जाएगा। यहां पर आपको क्या करना है, सबसे नीचे की ओर स्क्रॉल कर लेना है। नीचे की ओर स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहां पर आपको राइट टिक कर देना है और फिर यहां पर आप देख सकते हैं download provisional e admit card, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप डाउनलोड ई Admit Card पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपके फोन में एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी।
उस पीडीएफ को आपको प्रिंट करवा लेना है। पीडीएफ ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपके सामने आपका एडमिट कार्ड आएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपकी बेसिक डिटेल देखने को मिलेगी, जो भी आपने डिटेल दी है। उसके अलावा हॉल टिकट नंबर आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको फोटो लगा हुआ होगा और उसके जस्ट साइड में आपको क्या करना है, अपना एक फोटो चिपका लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं to be pasted in front of invigilator at exam centre. तो यहाँ पर क्या करना है, जो फोटो है आपको एग्जाम सेंटर पर लेकर जाना है और वहीं पर चिपकाना है। फिर आपको नीचे आना है, एग्जामिनेशन डिटेल्स के सेक्शन में आप यहाँ पर देख पाएंगे कि आपका एग्जाम कब है, किस शिफ्ट के अंदर है, रिपोर्टिंग टाइम क्या है, गेट क्लोजिंग टाइम क्या है, एग्जामिनेशन टाइम क्या रहने वाला है। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ पर आप देख पाएंगे, लैंडमार्क आप यहाँ पर देख पाएंगे ताकि आप सेंटर पर सही से पहुंच पाए। ये जानकारी आप एडमिट कार्ड में देख लेंगे। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आज उन्हीं का एडमिट कार्ड आया है जिनका एग्जाम 20 तारीख को है। जिनका एग्जाम 20 के बाद में है उनका एडमिट कार्ड फिलहाल जारी नहीं किया गया है। एडमिट कार्ड में आप थोड़ा और नीचे आएंगे तो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस का एक पेज देख पाएंगे। इन इंस्ट्रक्शंस को भी आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा ताकि एग्जाम सेंटर पर किसी भी समस्या का सामना आपको ना करना पड़े। ये थी पूरी जानकारी एडमिट कार्ड को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो का आप लाइक करिएगा और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।